फ्रेंड्स, भारत में गोरे रंग को बहुत ही ज़्यादा अहमियत दी जाती है। यहाँ बच्चा पैदा होने से पहले ही उसको गोरा करने के नुस्खे अपनाए जाते हैं। घर वाले, आपके फैमिली मेम्बर्स, आपके फ्रेंड्स आपको तरह तरह की सलाह देते हैं कि आपको ये वाले टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करने चाहिए जिससे आपका जो बच्चा जब पैदा हो तो वो एकदम गोरा पैदा हो। तो फ्रेंड्स, आपने भी प्रेंगनेंसी में गोरा बच्चा पैदा करने के कई घरेलू उपायों के बारे में सुना ही होगा, लेकिन क्या आपने ये आप जानती हैं कि प्रेंगनेंसी में आप डाइट में कुछ ऐसे फूड्स शामिल कर सकती हैं जिससे आपके गर्भ में पल रहे बच्चे का जो रंग है वो साफ हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता है तो फ्रेंड्स आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे फूड्स के बारे में बताऊंगी जिनको अगर आप अपनी प्रेंगनेंसी के दौरान अपनी डाइट में ऐड करते हो तो जो आपका होने वाला बच्चा है वो जब पैदा होगा तो वो उसका रंग है ना वो एकदम साफ पैदा होगा, वो गोरे रंग का पैदा होगा। तो फ्रेंड्स, माना जाता है कि अगर गर्भवती महिला अपने खान पान में कुछ ऐसी खास चीज़ों को अगर शामिल करती है, अपनी डाइट में ऐड करती है, तो उसका बच्चा गोरा और साफ रंग का पैदा होगा। तो फ्रेंड्स, जानते हैं उन फूड्स के बारे में कि वो कौन से फूड्स हैं जिनको अगर हम अपनी प्रेंगनेंसी के दौरान ऐड करते हैं तो हमारा बच्चा है वो एकदम साफ रंग का पैदा होगा। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। तो फ्रेंड्स, चलते हैं टॉपिक की तरफ। नंबर एक होता है फॉलिक एसिड। शिशु के मस्तिष्क की कोशिकाओं के निर्माण के लिए फॉलिक एसिड अहम भूमिका निभाता है। फॉलिक एसिड की फ्रेंड्स बच्चे के लिए बहुत ही एक अहम भूमिका होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप प्रेंगनेंसी के चार हफ्ते पहले से और प्रेंगनेंसी कंसीव हो जाने के बाद आठ हफ्तों तक लगातार फॉलिक एसिड अगर आप अपनी डाइट में ले रहे हो, आप ऐड कर रहे हो, तो आपके बच्चे का जो ऑटिज्म का खतरा होता है वो फोर्टी परसेंट तक घट जाता है। फ्रेंड्स, उसको फोर्टी परसेंट चांसेस कम हो जाते हैं ऑटिज्म होने के। पालक, खट्टे फलों, दालों, पास्ता और फोर्टिफाइड ब्रेकफास्ट सीरियल में फॉलिक एसिड पाया जाता है। यह पोषक तत्व बच्चे के विकास के साथ साथ उसकी स्किन और रंग को साफ करने में भी हेल्प करता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें हैं वो आपके बच्चे के विकास के साथ साथ वो आपके बच्चे को ग्रोथ करने में हेल्प करेंगे, उसके साथ साथ उसकी जो स्किन का कलर है उसको भी साफ करने में हेल्प करेंगे। तो अगर आप अपनी डाइट में फॉलिक एसिड यूज कर रहे हो तो आपके बच्चे का रंग है वो एकदम साफ होगा। नंबर दो होता है घी। यदि गर्भवती महिला घी खाती है तो इससे बच्चे का रंग है वो साफ करने में बहुत ही हेल्प मिलती है। इतना ही नहीं, घी डिलीवरी के लिए भी मांसपेशियों और हड्डियों को मजबूत करता है और आपकी बॉडी को प्रसव पीड़ा के लिए तैयार करता है। फ्रेंड्स, आज के टाइम पर घी को बहुत अवॉइड करा जाता है, नहीं खाते हैं घी, लेकिन हमारे पुराने ज़मानों में घी बहुत खाया जाता था और प्रेंगनेंसी के टाइम पर तो बहुत ज़्यादा ही ध्यान दिया जाता था घी खाने पे, लेकिन आजकल नहीं खाया जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप घी खाते हो तो आपके बच्चे का रंग तो साफ होगा ही, उसके साथ-साथ आपका जो डिलीवरी टाइम होता है उसके लिए आपकी मांसपेशियां और हड्डियां भी मजबूत होती हैं और आप जो, उस टाइम पर लेबर पेन होता है उसके लिए भी तैयार रहते हो। तो फ्रेंड्स, आपको प्रेंगनेंसी के दौरान घी अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करना चाहिए। नंबर तीन होता है अंगूर का जूस। अंगूर के जूस में अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड होते हैं जो शिशु का रंग गोरा करने के लिए जाने जाते हैं। गर्भवती महिला के अंगूर का जूस पीने से बच्चे का रंग साफ हो सकता है। आप दिन में दो बार 60 एम एल जूस आप दिन में दो बार यूज कर सकते हो, पी सकते हो। इससे हेल्दी और गोरा बच्चा पैदा होगा। तो फ्रेंड्स, आपको अंगूर का जूस ज़रूर पीना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि आपका जो होने वाला बच्चा है उसका रंग एकदम साफ हो तो आप ग्रेप्स के जूस को अपनी डाइट में ऐड कर सकते हो, जिससे आपका बच्चा एकदम गोरा पैदा होगा। नंबर चार होता है फ्रूट्स। खट्टे फल जैसे कि संतरा प्रेंगनेंसी में खाने से बच्चे का रंग साफ होता है। इन फलों में विटामिन सी होता है जो न सिर्फ बच्चे के विकास में हेल्प करता है बल्कि बेबी की स्किन को टोन भी, स्किन टोन होती है उसको भी सुधारने में बहुत हेल्प करता है। तो ऐसा माना जाता है कि अनानास में भी विटामिन सी होता है और यह शिशु के रंग को साफ कर सकता है। तो फ्रेंड्स, एक हफ्ते में एक गिलास अनानास का जूस पीने में बच्चा गोरा पैदा हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आप अनानास का जूस भी अपनी डाइट में ऐड कर सकते हो। फ्रेंड्स, और अनानास का जूस पीने के लिए आप डॉक्टर की हेल्प भी ले सकते हो, उसकी सलाह भी ले सकते हो, क्योंकि प्रेंगनेंसी के दौरान अनानास खाने के लिए मना किया जाता है, तो आप डॉक्टर की सलाह से ही अनानास का जूस पी सकते हो। तो फ्रेंड्स, सौंफ का पानी भी सुबह खाली पेट पीने से भी प्रेंगनेंसी की मतली दूर होती है और बच्चे की स्किन है ना उसका टोन भी सुधरता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग सौंफ का पानी भी खाली पेट यूज़ कर सकते हो, उससे भी बच्चे का रंग है वो एकदम साफ होता है। तो आपने सुना ही होगा कि गोरा बच्चा पाने के लिए केसर का दूध भी पिया जाता है, तो इसके लिए आप ना केसर का दूध भी पी सकते हो। केसर का दूध पीने से भी बच्चा गोरा पैदा होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ फूड्स जिनको अगर आप अपनी डाइट में ऐड करते हो तो आपका बच्चा गोरा पैदा होगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.